Hello friends, VHerbs and Spices kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे Rajasthani gatte ki sabji, वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक प्याज ली है, एक हरी मिर्च है, दो लौंग है, आठ से दस काली मिर्च हैं, छः से सात लहसुन की कलियाँ हैं। इन सबको मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और इसका पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। पेस्ट बनकर तैयार है। अब इसको बाउल में निकाल लेंगे। हमने यहाँ पे एक कप बेसन लिया है। एक पिंच हींग डालेंगे, हाफ टी स्पून अजवाइन डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक पिंच हल्दी डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, वन टीस्पून घी डालेंगे, वन टीस्पून ऑयल डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। और इसका सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। गट्टे का डो बनकर तैयार है। अब इसे रोलिंग बोर्ड पे निकाल लेंगे और इसके गट्टे बनाएँगे। थोड़ा गट्टे का डो लेंगे और इसे रोल करेंगे। इसी तरीके से सारे गट्टे बनाकर तैयार करेंगे। गट्टे बनकर तैयार हो गए हैं। हमने यहाँ पे दो कप पानी बॉईल किया है, इसमें गट्टे ऐड करेंगे और गट्टों को 10 मिनट तक पकाएँगे। गट्टे थोड़े पक चुके हैं। अब इसे कवर करके दो मिनट तक और पकाएँगे। गट्टे काफ़ी सॉफ्ट बने हैं। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे और पानी को साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें टू टेबल स्पून ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम हो चुका है, इसमें वन टीस्पून जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून अजवाइन डालेंगे, दो टुकड़े दालचीनी के डालेंगे, एक पिंच हींग डालेंगे। जो हमने पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो भी इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए।
अब इसमें वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून बेसन डालेंगे। इसको अच्छे से भून लेंगे। वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे। मसाले को अच्छे से भून लेंगे। मसाला भूनकर तैयार है। अब इसमें आधा कप दही डालेंगे और इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें बॉईल ना आ जाए। दही में बॉईल आ चुका है। अब इसमें गट्टे ऐड करेंगे। गट्टे को हमने नाइफ से काट लिया था छोटे छोटे टुकड़ों में। अब गट्टे को दही ग्रेवी के साथ में दो मिनट तक पकाएँगे। गट्टे को पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें वन टीस्पून नमक डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें पानी डालेंगे, जिसमें हमने गट्टे बॉईल किए थे, वही पानी ऐड करेंगे। सब्ज़ी को छः से सात मिनट तक पकाएँगे। सब्ज़ी पक चुकी है अच्छे से। अब इसमें वन टेबल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे। थोड़ा हरा धनिया डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्ज़ी को बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। Thank you.